चित्रक जिसे चीता, चितावर, चित्रमूल, चित्रा, चित्रमूलम और अंग्रेजी में लीवर्ट आदि नामों से जाना जाता है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का पी चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आप तो समझ गए होंगे कि आज किस औषधीय पौधे के बारे में जानकारी शेयर किया गया है। तो दोस्तों बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज की यह जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आज के इस वीडियो में चित्रक के पहचान एवं औषधीय गुणों और नुकसान के बारे में संपूर्ण जानकारी शेयर किया गया है। चित्रक या चीतावर, जिसका वानस्पतिक नाम Plumbago zeylanica एवं फैमिली नेम या कुल नेम प्लम्बजिनेसी है। चित्रक पूरे भारत वर्ष में पैदा होती है और अब कहीं-कहीं पर इसकी खेती भी की जाती है। चित्रक के पौधे बहुवर्षजीवी और हमेशा हरे रहने वाले होते हैं, जिसकी लंबाई तीन से छः फुट तक होती है। फूलों के आधार पर यह तीन प्रकार की होती है, सफ़ेद चित्रक एवं लाल चित्रक, जिसे लैटिन में प्लम्बेगो रोजिया, और काली चित्रक जिसे प्लम्बेगो कैरपेसिस कहते हैं। चित्रक के मूल अर्क और पत्तों का प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता है। अब जानते हैं चित्रक के गुण, दोष एवं प्रभावों के बारे में। तो सबसे पहले रासायनिक गुणों को जानते हैं। चित्रक में plumbagin, plumbagic acid, three chloroplumbagin, aspartic acid, protease और इन्वर्टेड एंजाइम आदि तत्व प्रमुख रूप से पाया जाता है। और आयुर्वेद मतानुसार चित्रक गरम, तिक्त, कड़वी, हल्की, पचने में चरपरी, अग्निदीपक, पाचक एवं रूखी होती है। चित्रक त्रिदोषनाशक अर्थात वात पित्त कफ का नाश करने वाली, ग्राही, सूजन, कोढ़, बवासीर एवं कृमिनाशक, यकृत रोग, संग्रहणी, क्षय रोग, उदर रोग, रक्तशोधक, शोथहर और कटुपौष्टिक होती है। इसके अलावा चित्रक पाक में अग्नि के समान होती है। जानते हैं चित्रक के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। नंबर एक, नकसीर। सर्दी के दौरान ठंड से या गर्मियों में नाक के सूख जाने पर अथवा चोट लगने पर या अचानक नाक से खून का बहना नकसीर कहलाता है, जिसका इलाज इस प्रकार से है।
चित्रक के दो ग्राम चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर चाटने से नकसीर ठीक हो जाता है। नंबर दो, तिल्ली का बढ़ना। प्लीहा, तिल्ली या स्प्लीन जब संक्रमण अथवा किसी बीमारी के कारण इसका प्रभाव तिल्ली पर पड़ता है तो तिल्ली का आकार अस्थायी रूप से बढ़ जाता है या सूजन आ जाती है। इसके लिए चित्रक की एक ग्राम चूर्ण को एलोवेरा के 20 एम एल जूस में मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से सूजन मिट जाती है। नंबर तीन, बदहजमी, जिसे अजीर्ण भी कहते हैं और यह विभिन्न रोगों का मूल कारण होता है। प्रायः यह आहार विहार में विषमता होने से जब खाया हुआ भोजन का पाचन नहीं होता है तो उसे अजीर्ण कहते हैं। इसके लिए दो ग्राम चित्रक के जड़ के चूर्ण में नागरमोथा और वायविडंग के चूर्ण को बराबर मात्रा में मिलाकर सुबह शाम खाली पेट सेवन करने से लाभ होता है। इससे पाचन शक्ति ठीक होकर नियमित भूख लगने लगती है, भोजन में रुचि पैदा होती है और मन प्रसन्न रहता है। अब जानते हैं चित्रक से होने वाले नुकसानों के बारे में। चित्रक का प्रयोग अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए। यह फेफड़े और जिगर को नुकसान पहुंचाता है और गर्भवती महिलाएं इसका सेवन ना करें, वरना गर्भपात हो सकता है। इसका योग्य और निर्धारित मात्रा में प्रयोग हितकारी और अधिक मात्रा में प्रयोग करने से विष के समान कार्य करता है। अतः इसका सेवन चिकित्सक की देखरेख में करें। तो दोस्तों, कैसी लगी यह वीडियो कमेंट कर ज़रूर बताएं और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।